पुरानी रंजिस को लेकर पत्रिकार की उपर हुआ हमला छति ग्रस्त हुई बाई बता दे कि आजम गर्जिले की अत्रवलिया थाना छेतर के दादर गाउन निवासी विनोद राजबर पत्रिकार की पडोशी से काफी दिनों से पुरानी रंजिस चली आ रही थी इसे बीच बीते 9 माई रईवार को दोनों परिवारों की बीच कुछ विवाद हुआ और उसी दोरान पत्रिकार की बहन घाल हो गई जिसकी सूचना पाकर पत्रिकार अपने घर बाईक से जा रहा था कि गाउं के एकुछ लोगों दोरा उस पर हमला कर दिया गया जिसमें विनोद राजबर को चोटे भी आई और उनकी बाईक भी छदे गरस्त हुई बता दे कि विनोद राजबर ने बताया कि उनके घर से और उनके पडोसी की घर से कुछ विवाद हुआ जो बाद में मारपीट में तबदीर हो गया इस घटना की सूचना विनोद राजबर को फोल से परिवार दोरा मिली तो वो तुरंद घर के लिए रवाना हो गया और इस घटना की सूचना भी 112 पर दी गई विरोध राजबर के अनुसार जैसे ही वे गाउं में प्रवेश किये तो उनके उपर उनके पडोसी ने हमला कर दिया हमले वे विनोद को चोटे भी आई इस घटना से ततकाल आडिया जनलिस एसोसियेचन बुढ़नपूर तैसिल अध्यक्ष आशिस निशात को अवगत करा गया और हमले की सूचना अस्थानिक पुरिस को भी दे दी गई मौके पर पत्रकारों की एक टीम अत्रवलिया थाने पर पहुची और उचित कारवाई की मांकी पत्रकार के उपर हमले को देखते विया स्थानी थाने पर मुकदमा भी दर्ज किया गया थाना प्रभारी माखन सिंग ने बताया कि मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और दोस्टियों के उपर आवश्यक कारवाई की जाएगी इस मौकी पर पत्रकार आशिष पांडे, प्रवीड मधेशिया, आशिष कुमार, निशाद, राजेशिंग, रामनात, उर्फ राजू, रविंद्रनात, गुपता, नूर मुहम्मद, विरोध राजबरसाइद, इत्याद लोग उपस्थित रहें